नमस्कार सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत। आज हम बातचीत करेंगे test of significance based on large samples. Test on significance based on large samples बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। सभी विद्यार्थी पूरा ध्यान से सुनेंगे और इसको समझेंगे, क्योंकि जब हम लार्ज सैंपल्स का टेस्ट करते हैं तो उसमें कैलकुलेशन किस प्रकार से करेंगे इसके बारे में आपसे बातचीत करेंगे। तो शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक, बड़े प्रतिदर्शों पर आधारित सार्थकता परीक्षण, tests of significance based on large samples. प्रतिदर्श के आधार पर आकार के अनुसार सार्थकता परीक्षण को दो भागों में बांट सकते हैं। एक तो होता है बड़े प्रतिदर्शों के लिए सार्थकता परीक्षण, जिसका अध्ययन आज हम करेंगे, और एक होता है छोटे प्रतिदर्शों के लिए सार्थकता परीक्षण। सामान्यतः उन प्रतिदर्शों को बड़े प्रतिदर्शों की श्रेणी में रखा जाता है जिनकी इकाइयों की संख्या तीस से अधिक हो। जिन प्रतिदर्शों की इकाइयों की संख्या तीस से अधिक हो उसे हम बड़े प्रतिदर्शों के श्रेणी में रख सकते हैं। इकाइयों के जिन लक्षणों का अध्ययन करना है उसके अनुसार भी सार्थकता परीक्षणों को दो भागों में बांटा जा सकता है। फिर उनका डिवाइडेशन हम लक्षण के आधार पर कर सकते हैं कि किन लक्षणों का आपको अध्ययन करना है, उसके अनुसार भी हम सार्थकता परीक्षणों को दो भागों में विभाजित कर सकते हैं। उन लक्षणों के लिए सार्थकता परीक्षण जिन्हें किसी इकाई के रूप में मापा जा सकता है, अर्थात चर समंकों के लिए सार्थकता परीक्षण। उन लक्षणों के अध्ययन के लिए सार्थकता परीक्षण जिन्हें किसी मापन इकाई के रूप में व्यक्त नहीं किया जा सकता, अर्थात गुण समंकों के लिए सार्थकता परीक्षण। नंबर वन, उन लक्षणों के लिए सार्थकता परीक्षण जिन्हें किसी इकाई के रूप में मापा जा सकता है, अर्थात चर समंकों के लिए सार्थकता परीक्षण। और सेकंड, उन लक्षणों के लिए अध्ययन जिनके लिए सार्थकता परीक्षण किसी मापन इकाई के रूप में व्यक्त नहीं किया जा सकता, अर्थात गुण के आधार पर सार्थकता परीक्षण।
बड़े जो प्रतिदर्श है उनकी विशेषता क्या है कि बड़े प्रतिदर्शों की सांख्यिकीय माप, समांतर माध्य, स्टैंडर्ड डिविएशन आदि समग्र की संगत सांख्यिकीय माप, समग्र का समांतर माध्य व प्रमाप विचलन के अनभिज्ञ आंकलन माने जाते हैं। बड़े प्रतिदर्शों के लिए अधिकतर प्रतिदर्शों दर्शजों के प्रतिचयन सन्निकट परसामान्य होते हैं, चाहे पितृ समग्र का बंटन किसी भी प्रकार से क्यों न हो। अतः बड़े प्रतिदर्शों पर आधारित सार्थकता परीक्षणों में परीक्षण प्रतिदर्शक एक मानक पर सामान्य चर होता है, जिसको हम जेड द्वारा व्यक्त करते हैं, और जेड एक प्रमाणित पर सामान्य चर है जिसका माध्य शून्य और प्रसरण वन है। जेड के क्रांतिक मान पर सामान्य वक्र की एक सारणी है, उससे प्राप्त किया जा सकता है। बड़े प्रतिदर्शों के सार्थकता परीक्षण के जो स्टेप है उसके बारे में बातचीत करें तो शून्य परिकल्पना हाइपोथेसिस, नल हाइपोथेसिस व वैकल्पिक हाइपोथेसिस है, शून्य एच जीरो और वैकल्पिक एच वन का निर्धारण कीजिए। सबसे पहले ये कार्रवाई करनी है। उसके बाद में परमाप त्रुटि का प्रकलन कैलकुलेशन कीजिए। परीक्षण प्रतिदर्शक जेड का मूल्य ज्ञात कीजिए। भिन्न भिन्न परीक्षणों के लिए जेड की गणना के सूत्र भी भिन्न भिन्न होंगे। जेड के परिकलित मूल्य व क्रांतिक मूल्य की तुलना करके शून्य परिकल्पना के स्वीकार अथवा अस्वीकार के बारे में निर्णय कीजिए। यदि जेड का परिकल्पित मान माइनस तीन से से छोटा व प्लस तीन से बड़ा है, अर्थात ये जेड तीन से बड़ा या तीन के बराबर, तो जेड का ये मान प्रत्येक सार्थकता स्तर पर तीन या तीन के बराबर है तो जेड का ये मान प्रत्येक सार्थकता स्तर पर सार्थक माना जाता है और शून्य परिकल्पना अस्वीकार कर दी जाती है। वापस रिपीट कर देते हैं कि यदि जेड का प्रकलित मान माइनस तीन से छोटा व तीन प्लस तीन से बड़ा, अर्थात जेड है वो तीन के बराबर या तीन से बड़ा, तो जेड का मान प्रत्येक सार्थकता स्तर पर सार्थक माना जाता है और शून्य परिकल्पना को अस्वीकार कर दिया जाता है। यदि जेड का प्रकलित मान माइनस तीन और प्लस तीन के बीच है तो उपयुक्त सार्थकता स्तर पर जेड की सार्थकता की जांच की जाती है। सार्थकता स्तर पॉइंट जीरो फाइव अर्थात पाँच प्रतिशत व पॉइंट जीरो वन अर्थात एक प्रतिशत पर विभिन्न परिस्थितियों में निर्णायक नियम तालिका में दिए गए हैं, जो ये हैं। प्रत्येक प्रति बड़े जो प्रतिदर्शों पर आधारित माध्य के लिए सार्थकता परीक्षण, बड़े प्रतिदर्श यानी तीस से अधिक इकाइयों पर आधारित माध्य के सार्थकता के परीक्षण के विभिन्न चरण। निम्न में से किसी एक रूप में शून्य परिकल्पना स्थापित कीजिए, अर्थात समग्र माध्य का दिया हुआ एक निश्चित मान है। नियादर्श एक दिए हुए समग्र जिसका माध्य वह प्रमाप विचलन स्टैंडर्ड डिविएशन से लिया गया है। प्रतिदर्श माध्य, समांतर माध्य व समग्र माध्य के बीच अंतर सार्थक नहीं है। और फिर एक फॉर्मूला जिसकी सहायता से परीक्षण प्रतिदर्श जेड का परिकलन कर लीजिए। जेड बराबर एक्स बार माइनस माध्य का समग्र का माध्य को divide under root standard deviation square को डिवाइड एन से। यहाँ जेड का एक प्रमाणित पर सामान्य चर है जिसका माध्य शून्य व प्रसरण एक। स्टैंडर्ड डिविएशन समग्र का प्रमाप विचलन है। स्टैंडर्ड डिविएशन समग्र का प्रमाप विचलन है। तो इस फॉर्मूले के माध्यम से प्रतिदर्श जेड का परिकल्पन कर सकते हैं।
यदि समग्र का प्रमाप विचलन आपको ज्ञात नहीं है तो उसका आकलन प्रतिदर्शज प्रमाप विचलन का उपयोग जेड परिकल्पन के लिए किया जा सकता है। जेड बराबर एक्स बार माइनस सामान्य समग्र का सामान्य समांतर माध्य डिवाइड एस स्क्वायर को डिवाइड कीजिए एन से। स्टैंडर्ड स्क्वायर को डिवाइड एन से कीजिए अंडर रूट यानी एस स्क्वायर डिवाइड एन बराबर समांतर माध्य के प्रति चयन बंटन की परिमाप त्रुटि। सार्थकता स्तर का निर्धारण कीजिए। जेड के परिकल्पित मान और क्रांतिक मान की तुलना करके शून्य परिकल्पना के स्वीकार अथवा अस्वीकार करने के बारे में निर्णय लीजिए। तो इस प्रकार से हम बड़े जो प्रतिदर्श हैं, उनके सार्थकता का परीक्षण करते हैं। आप सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.